Hindi sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट सत्तर यानी सेवेंटी। तो चलिए देखते हैं अपने अगले प्रश्न। गौर करेंगे दोस्तों, तीसरा सत्ता। गौर करेंगे दोस्तों, तीसरी सत्ता, तीसरी सत्ता उपन्यास के लेखक का क्या नाम है? तो पहली बात तो तीसरी सत्ता क्या है? एक उपन्यास है, ठीक है। इसके लेखक का नाम बताना है तो ऑप्शन ए गिरिराज किशोर। गिरिराज किशोर का उपन्यास है तीसरी सत्ता, ठीक है। गौर करेंगे व्याख्या पर, ध्यान दें दोस्तों। तीसरी सत्ता, लोग, जुगलबंदी, ढाई घर, इंद्र सुने, यथा प्रस्तावित आदि उपन्यास के लेखक कौन है? गिरिराज किशोर। फिर से सुन लें, तीसरी सत्ता, लोग, जुगलबंदी, ढाई घर, इंद्र सुने, यथा प्रस्तावित आदि उपन्यास के लेखक गिरिराज किशोर हैं, ठीक है। इनकी अन्य रचनाएं निम्न हैं, कौन कौन सी देख लेते हैं। कहानी संग्रह, कहानी संग्रह पर देखते हैं, नीम के फूल, नीम के फूल। फिर है चार मोती बेआब, चार मोती बेआब। फिर है पेपर वेट, पेपर वेट। फिर है रिश्ता और अन्य कहानियाँ, रिश्ता और अन्य कहानियाँ। फिर है शहर दर शहर, शहर दर शहर। फिर है यह देह किसकी है, यह देह किसकी है आदि। ये सभी क्या हैं? कहानी संग्रह हैं। इसके बाद आता है दोस्तों नाटक। ध्यान से सुनना, नाटक पर नजर डालेंगे। गिरिराज किशोर के कुछ नाटक हैं, गौर करेंगे। नरमेघ, नरमेघ। फिर है प्रजा ही रहने दो, प्रजा ही रहने दो। फिर है चेहरे चेहरे किसके चेहरे, चेहरे चेहरे किसके चेहरे, केवल मेरा नाम लो। ध्यान से सुने, केवल मेरा नाम लो। फिर है दोस्तों जुर्म आयद, जुर्म आयद। फिर है दोस्तों काठ की तोप, काठ की तोप। फिर है लघु नाटक मोहन का दुख, लघु नाटक मोहन का दुख आदि। तो ये सभी नाटक थे किसके? गिरिराज किशोर के। और कुछ कहानी संग्रह भी थे, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें। अगला प्रश्न है दोस्तों तीस चालीस पचास। ध्यान से सुनना, तीस चालीस पचास उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो तीस चालीस पचास उपन्यास के लेखक हैं ऑप्शन डी प्रभाकर माचवे। प्रभाकर माचवे का उपन्यास है तीस चालीस पचास। जीआईसी प्र...
तो जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न है ये। ठीक है, व्याख्या देखेंगे दोस्तों। प्रभाकर माचवे के तीन उपन्यास कौन कौन से? दर्द के पैबंद, दर्द के पैबंद, फिर है किस लिए, किस लिए, फिर है तथा तीस चालीस पचास, तीस चालीस पचास। इन तीनों उपन्यासों में आधुनिक जीवन की मूल्यहीनता एवं खोखलेपन के वर्णन का प्रयास किया गया है। ध्यान से सुनना, प्रभाकर माचवे के तीन उपन्यास हैं, कौन कौन से? दर्द के पैबंद, किस लिए तथा तीस चालीस पचास। इन तीनों उपन्यासों में आधुनिक जीवन की मूल्यहीनता एवं खोखलेपन का वर्णन किया गया है, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न है, गौर करेंगे दोस्तों, फांस, फांस उपन्यास के लेखक कौन है? तो फांस उपन्यास के लेखक हैं ऑप्शन बी संजीव। संजीव का उपन्यास है फांस, ध्यान रखें। व्याख्या देख लेते हैं दोस्तों, गौर करना जरा। फांस, फांस उपन्यास के लेखक संजीव हैं। कौन है? फांस उपन्यास के लेखक संजीव हैं। इस उपन्यास की पृष्ठभूमि देखते हैं क्या है। तो देश भर में लगभग पिछले दो दशकों से बढ़ रही किसानों की आत्महत्याएं पृष्ठभूमि है किसकी? फांस की। ठीक है, तो देश भर में जो पिछले दो दशकों से जो लगातार किसानों की जो आत्महत्याएं बढ़ रही हैं उसकी पृष्ठभूमि ली गई है फांस उपन्यास में। ठीक है, हालांकि उपन्यास में महाराष्ट्र के यवतमाल जिले के, कौन से जिले के? यवतमाल जिले के बनगांव नामक गांव का चित्रण किया गया है। ठीक है, यवतमाल जिले के बनगांव नामक गांव का चित्रण किया गया है, लेकिन इसमें आंध्र प्रदेश व कर्नाटक के किसानों सहित भारत के उन सभी किसानों की कहानियां शामिल हैं। ध्यान से सुनना, लेकिन इसमें आंध्र प्रदेश व कर्नाटक के किसानों सहित भारत के उन सभी किसानों की कहानियां शामिल हैं जिन्हें पहले जिन्हें पहले जीएम बीजों जिन्हें पहले जीएम बीजों का इस्तेमाल करने के लिए फुसलाया गया और फिर कर्ज दिया गया। ठीक है, लेकिन सूखे की मार और कुछ प्रकृति के साथ अत्याचार के कारण सीधे साधे किसानों की जिंदगी कर्ज और सूखे के बोझ तले होने के कारण आत्महत्या की तरफ बढ़ती गई। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बात थी फांस उपन्यास के संबंध में। ठीक है, वीडियो रिपोर्ट रिपीट करके भी आप देख सकते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे जरा, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास कमलेश्वर का नहीं है? तो कमलेश्वर का नहीं है कौन सा उपन्यास? ऑप्शन सी चौखट। चौखट कमलेश्वर का उपन्यास नहीं है, ध्यान रखना। व्याख्या देखते हैं। बाकी काली आंधी, डाक बंगला और कितने पाकिस्तान, ये किसके? कमलेश्वर के उपन्यास हैं, लेकिन चौखट उपन्यास नहीं है कमलेश्वर का। तो व्याख्या देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों। कमलेश्वर का नाम नई कहानी आंदोलन से जुड़े अगुआ कथाकारों में आता है। ठीक है, नई कहानी आंदोलन से जुड़े अगुआ कथारों में कथाकारों में जिनका नाम आता है वो कौन है? कमलेश्वर। ठीक है, उनकी पहली कहानी 1948 में प्रकाशित हुई थी, लेकिन राजा निर्बंसिया, ध्यान से सुने, लेकिन राजा निर्बंसिया उन्नीस सौ सत्तावन से वे बड़े कथाकार बन गए। उन्नीस सौ सत्तावन में उनकी एक कहानी आई राजा निर्बंसिया, ठीक है, तब से वह एक बड़े कथाकार बन गए। कमलेश्वर ने 300 से ज़्यादा, 300 से ज़्यादा कहानियाँ लिखी हैं। उनकी कहानियों में मांस का दरिया, ध्यान से सुने, मांस का दरिया, नीली झील, तलाश, बयान, नागमणि, अपना एकांत, आसक्ति, जिंदा मुर्दे, जॉर्ज पंचम की नाक, मुर्दे की दुनिया, कस्बे का आदमी एवं स्मारक आदि उल्लेखनीय हैं। ठीक है, कस्बे का आदमी एवं स्मारक आदि उल्लेखनीय हैं। चौखट उपन्यास के रचनाकार कौन है? द्रोणवीर कोहली। ध्यान से सुने, चौखट उपन्यास के रचनाकार द्रोणवीर कोहली हैं। ठीक है, इतनी बात आप याद रखें। अब देखेंगे अन्य महत्वपूर्ण तथ्य, गौर करना जरा, गौर करेंगे दोस्तों अन्य महत्वपूर्ण तथ्य। कमलेश्वर की अन्य कृतियां कुछ इस प्रकार हैं, ध्यान देंगे। उनके उपन्यास पहले देखते हैं। एक सड़क सत्तावन गलियां, इंपॉर्टेंट है, एक सड़क सत्तावन गलियां। फिर है डाक बंगला, फिर है तीसरा आदमी, फिर है समुद्र में खोया हुआ आदमी, समुद्र में खोया आदमी, फिर है काली आंधी, फिर लौटे हुए मुसाफिर, फिर है वही बात, फिर है आगामी अतीत, फिर है सुबह दोपहर शाम, फिर है रेगिस्तान, फिर एक और चंद्रकांता, फिर है कितने पाकिस्तान। ठीक है, फिर से सुन ले दोस्तों, एक सड़क, एक सड़क सत्तावन गलियां, फिर है डाक बंगला, एक है तीसरा आदमी, एक है समुद्र में खोया आदमी, एक है काली आंधी, एक है लौटे हुए मुसाफिर, एक है वही बात, एक आगामी अतीत, एक है सुबह दोपहर शाम, एक है रेगिस्तान, एक है एक और चंद्रकांता और एक है कितने पाकिस्तान।
तो ध्यान रखें, ये इनके कुछ उपन्यास हैं और इनके नाटक, कमलेश्वर के कुछ नाटक भी हैं, गौर करेंगे दोस्तों। अधूरी आवाज़, अधूरी आवाज़। फिर है रेत पर लिखे नाम, रेत पर लिखे नाम। फिर है दोस्तों हिंदोस्तां हमारा, हिंदोस्तां हमारा, इस नाम से मुझे याद आ गया है ना, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसितां हमारा, है ना, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। ठीक है, तो कुछ इस तरह से लाइनें हैं। ठीक, तो आगे देखते हैं अगला प्रश्न। गौर करेंगे दोस्तों, चंद हसीनों के खतूत, चंद हसीनों के खतून किसकी रचना है? तो ऑप्शन है दोस्तों सी, पांडे बेचैन शर्मा उग्र। पांडे बेचैन शर्मा उग्र की रचना है चंद हसीनों के खतून। ठीक है, हिंदी केंद्रीय विश्वविद्यालय पीजीटी परीक्षा 2015 में प्रश्न आया है। ठीक है, तो ध्यान रखना। गौर करेंगे दोस्तों, वर्ष 1927 में, कब? वर्ष 1927 में प्रकाशित पांडे बेचैन शर्मा उग्र के लघु व्यंग्य उपन्यास, कैसे उपन्यास? लघु व्यंग्य उपन्यास खुदाराम और चंद हसीनों के खतून। ध्यान से सुनना, खुदाराम और चंद हसीनों के खतून, इनमें तीक्ष्ण व्यंग्य की बानगी प्रस्तुत की गई है। तीक्ष्ण व्यंग्य की बानगी प्रस्तुत की गई है, तो याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं। गौर करेंगे, किस भाषा में उपन्यास को कादम्बरी कहते हैं? किस उपन्यास में उप, किस भाषा में उपन्यास को कादम्बरी कहते हैं? तो ऑप्शन डी मराठी, मराठी भाषा में उपन्यास को कादम्बरी कहते हैं। अच्छा प्रश्न है। दिल्ली केंद्रीय विश्वविद्यालय पीजीटी परीक्षा 2015 में पूछा गया प्रश्न है ये। मराठी में उपन्यास के अर्थ में कादम्बरी शब्द एक जातिवाचक संज्ञा बन गया है। क्या बन गया है? जातिवाचक संज्ञा बन गया है मराठी में उपन्यास के अर्थ में। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, उपन्यास और उपन्यासकार। उपन्यास और उपन्यासकार की दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है। ठीक है, कौन सा है देखते हैं। ऑप्शन बी, ठीक है, ये क्या है? अशुद्ध है। महाभोज उषा प्रियंवदा, ऐसा बता रहे हैं कि महाभोज जो उपन्यास है उषा प्रियंवदा का है, जबकि ये गलत है। ठीक है, महाभोज किसका उपन्यास है? मन्नू भंडारी का उपन्यास है। किसका? मन्नू भंडारी का उपन्यास है। ठीक है, बाकी नीला चांद ये किसका है? शिव प्रसाद सिंह का उपन्यास है। फिर है सारा आकाश, ये किसका है? राजेंद्र यादव का उपन्यास है। फिर है मुझे चांद चाहिए, ये किसका उपन्यास है? सुरेंद्र वर्मा का उपन्यास है। ठीक है, ध्यान रखना। और जो महाभोज है वो किसका है? मन्नू भंडारी का उपन्यास है, ना कि उषा प्रियंवदा का। ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, गौर करेंगे जरा, अजय की डायरी, अजय की डायरी देवराज की किस विधा की कृति है? अजय की डायरी यानी देवराज किस विधा की कृति है? तो ऑप्शन बी उपन्यास, उपन्यास विधा की कृति है ये। ठीक है, अजय की डायरी, ध्यान रखना उपन्यास है, डायरी शब्द है लेकिन कंफ्यूज मत होना, ये एक उपन्यास है। ठीक, अब व्याख्या देख लेते हैं। गौर करें दोस्तों, देवराज नंद किशोर, देवराज नंद किशोर मूलतः चिंतक हैं और उनकी साहित्य चिंता भी उनकी व्यापक संस्कृति चिंता के अंतर्गत उपलक्ष्य रूप में ही है। ठीक है, क्या है, ध्यान से सुने। देवराज नंद किशोर मूलतः चिंतक हैं, पहली बात, और उनकी साहित्य चिंता भी उनकी व्यापक संस्कृति चिंता के अंतर्गत उपलक्ष्य के रूप में ही है। ठीक है, ये मानवतावादी परंपरा के विचारक हैं। कैसे? मानवतावादी परंपरा के विचारक हैं। और कृति के बजाय कृतित्व के लिए, किसके लिए? कृति की बजाय कृतित्व के लिए आवश्यक वातावरण और प्रेरणाओं को स्पष्ट करने में सहज उत्साह का अनुभव करते हैं। ठीक है, कृति की बजाय कृतित्व के लिए आवश्यक वातावरण और प्रेरणाओं को स्पष्ट करने में सहज उत्साह का अनुभव करते हैं। देवराज नंद किशोर की अन्य रचनाएं कौन-कौन सी हैं, ध्यान से सुनेंगे। तो दोस्तों, पथ की खोज, किसकी? पथ की खोज, ये एक उपन्यास है। फिर है साहित्य चिंता, फिर है आधुनिक समीक्षा, फिर है साहित्य छायावाद का पतन, छायावाद का पतन। फिर है दोस्तों साहित्य और संस्कृति, साहित्य और संस्कृति। फिर है दोस्तों अजय की डायरी, किसकी डायरी? अजय की डायरी, ये भी एक उपन्यास है। फिर है दोस्तों संस्कृति का दार्शनिक, संस्कृति का दार्शनिक। फिर है संस्कृति का दार्शनिक विवेचन, ये पूरा नाम है, संस्कृति का दार्शनिक विवेचन। फिर है दोस्तों इतिहास पुरुष कविता संग्रह, इतिहास पुरुष कविता संग्रह है। प्रतिक्रियाएं, पर प्रतिक्रियाएं। फिर है दोस्तों मैं, फिर है दोस्तों वे और आप। वे और आप ये क्या है? एक उपन्यास है, ठीक है। इनकी सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक कौन सी है? संस्कृति का दार्शनिक विवेचन है। संस्कृति का दार्शनिक विवेचन इनकी सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है, तो इस दृष्टि से भी ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो दोस्तों हमारा आज का ये पार्ट यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।